रानू मंडल वही जो कोलकता रिल विस्टेशन पर लता मंगेशकर का गाना एक प्यार का नगमा है गाकर रातो रात सोशल मीडिया सेंसेशन बन गई रानू का गाना जिसने भी सुना उसके मूँ से यही निकला काश को इन्हें पिल्म में गाने का मौका दे दे सोशल मीडिया कैसे किसी आदमी की जिन्दगी बदल देता है इसका जीता जाकता उधारन है रानू मंडल अपनी आवाज से रानू ने इंटरनेट पर यूजर्स को अपना फैन बना दिया रानू का गाना बॉल्लिवुट के सितारों तक पहुँचा जिसके बाद हिमेश रिश्यम्या ने उन्हें अपनी फिल्म में गाने का मौका दिया है लेकिन हिमेश रिश्यम्या से पहले एक शक्स है जो रानू के लिए किसी फरिष्टे की तरहा आया इस शक्स ने रानू का वीडियो बनाया जो वाइरल हो गया रानू पच्चिममंगाल के राना घाट स्टेशन पर गाना गाकर ही गुजारा करती थी उन्हें कईयों ने गाना गाते हुए देखा भी लेकिन अकसर लोग उन्हें अंदेखा कर देते थे रानू अकसर पुराने ही गाने गाय करती थी उनके वाइरल हुए वीडियो में वो लता मंगेशकर का गाना एक प्यार का नगमा है गा रही है ऐसे ही एक दिन रानू गाना गा रही थी तभी वहाँ एतिंद्र चक्रवर्ती स्टेशन पर मौजूद थे और उन्होंने वीडियो बना लिया एतिंद्र ने ये वीडियो अपने फीस्बुक एकाउंट से शेयर किया बस फिर तो जो हुआ सब जानते हैं वीडियो वारल होने के बाद रानू से कई संगीतकार और प्रोड्यूसर कॉंटक करने की कोशिश करने लगे साथ ही रानू को कई स्टेश शो करने की ओफर भी मिलने लगे खबर ये भी है कि उन्हें कोलकता, मुंबई, केरला और बांगलादेश बॉर्डर से सटे इलाकों में परफॉर्म करने के लिए भी ओफर मिले थे उन्हें खुद का म्यूजिक एल्बम रिकॉर्ड करने का ओफर भी मिला यहां तक कि रानु को गाना गाने का ओफर देने वाले आयोजिकों ने उनका में कोवर भी कराया हाल ही के वीडियो में देखने को मिल रहा है कि रानु हिमेश श्रिमय के साथ अपना गाना रिकॉर्ड कर रही है रानु जब हिमेश रश्यमय के लिए गाना रिकॉर्ड कर रही थी तो उस वक्त एतिंद्र भी स्टूडियो में ही थे एतिंद्र को खुद भी अकिन नहीं हो रहा कि उनके एक वीडियो ने कैसे एक महिला की जिन्द की बदल दी रानु को मौका देने के लिए एतिंद्र ने हिमेश रश्यमय को शुक्रिया कहा वीडियो के बाद एतिंद्र लगातार रानु के संपर्क में है एतिंद्र पेशे से एक सौफ्टिय अंजीनियन है और राना घाट में ही रहते है हिमेश रश्यम्या की अगली फिल्म Happy Hardy and Here है इसमें रानू मंडल ने तेरी मेरी कहानी नाम का गाना गाया है हिमेश रश्यम्या ने एक वीडियो शेयर किया जिसमें रानू स्टूडियो में रिकॉर्डिंग कर रही है उनके पास हिमेश खुद खड़े हैं और गायद कर रही है वीडियो वाइरल होने के बाद रानू के जिन्दगी पूरी तरह से बदल गई है रानू की इस नई जिन्दगी में खुश्या है खुश्या है रानु के पती का निधन हो चुका है और वो स्टेशन पर गाना गाकर ही अपना जीवन यापन करती थी लेकिन अब रानु के जिंदगी बदल गई है